Hello everyone, welcome to my channel. मैं महेश राय स्वागत करता हूं आपका अपने चैनल में। आज हम जिस विषय पे बात करेंगे उनका नाम है Siddheshwari Devi. इनका जीवन परिचय और संगीत में इनके योगदान के बारे में पढ़ेंगे। चलो स्टार्ट करते हैं। Siddheshwari Devi जन्म 8 अगस्त 1908 में वाराणसी और मृत्यु 17 मार्च 1977 भारतीय शास्त्रीय संगीत की प्रसिद्ध गायिका थी। तत्कालीन समय में जब नाचने व गाने वालों को अच्छी दृष्टि से नहीं देखा जाता था और महिला कलाकारों को तो वैश्या ही मान लिया जाता था, ऐसे समय में Siddheshwari Devi ने अपनी कला के माध्यम से भरपूर मान और सम्मान अर्जित किया। उन्हें निर्वाद निर्विवाद रूप से ठुमरी गायन की सम्राज्ञी मान लिया गया था। मतलब कि बहुत बड़ी चीज ठुमरी गायन के बारे में मानी जाती थी। परिचय। पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित Siddheshwari Devi का जन्म 8 अगस्त 1908 को वाराणसी, उत्तर प्रदेश में हुआ था। उनके पिता श्री श्याम तथा माता श्रीमती चंदा उर्फ श्यामा थी। जब ये डेढ़ वर्ष की थी तब उनकी माता का निधन हो गया था। अंत उनका पालन उनकी नानी मैनाबाई ने किया, जो एक लोकप्रिय गायिका व नर्तक थी। Siddheshwari Devi का बचपन का नाम गोनो था। उन्हें Siddheshwari Devi नाम प्रख्यात विद्वान वे ज्योतिषी पंडित महादेव प्रसाद मिश्र बच्चा पंडित ने दिया। इनका करियर। सिद्धेश्वरी देवी को पहली बार सत्रह साल की अवस्था में सुरगुंजा के युवराज के विवाह उत्सव में गाने का अवसर मिला। उनके पास अच्छे वस्त्र नहीं थे, ऐसे में विद्याधरी देवी ने उन्हें वस्त्र दिए। वहां से Siddheshwari Devi का नाम सब और फैल गया। एक बार तो मुंबई के एक समारोह में विशिष्ट गायिका केसरबाई उनके साथ ही उपस्थित थी। जब उनसे ठुमरी गाने को कहा गया तो उन्होंने कहा कि जहां ठुमरी सामग्री Siddheshwari Devi हो वहां मैं कैसे गा सकती हूँ। सम्मान एवं पुरस्कार। Siddheshwari Devi को अपने जीवन काल बहुत से पुरस्कार एवं सम्मान मिले हैं जो इस प्रकार हैं। इस प्रकार है। भारत सरकार द्वारा पद्मश्री इनको मिल चुका है 1966 में। साहित्य कला परिषद सम्मान उत्तर प्रदेश से मिल चुका है। संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार मिल चुका है। केंद्रीय संगीत नाटक अकादमी सम्मान भी मिल, मिल चुका है। तो इनको दो बार ये सम्मान मिल चुका है। हम्म।
इनका निधन के बारे में बता रहा हूँ। सिद्धेश्वरी देवी पर 26 जून 1976 को पक्षघात का आक्रमण हुआ और 17 मार्च 1977 की प्रात वे ब्रह्मलीन हो गई। उनकी पुत्री सविता देवी भी प्रख्यात गायिका हैं। उन्होंने अपनी मां की स्मृति में Siddheshwari Devi academy of music की स्थापना की है। उनके माध्यम से वे प्रतिवर्ष संगीत समारोह आयोजित कर विशिष्ट संगीत साधकों को सम्मानित करती हैं। तो ये था सिद्धेश्वरी देवी देवी का जीवन परिचय। मुझे उम्मीद है आपको इनका जीवन परिचय और इनका संगीत में जो योगदान रहा उसके वो आपको अच्छा लगा होगा। और अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, बेल आइकन को दबाइए और नई नई वीडियोस आती रहेंगी, आप उस पर चिंता ना करें, नई नई वीडियो में डालता रहूँगा। Thank you everyone.